कुलो जिला में देश विदेश से परियाटक बड़ी संख्या में पहुंच रहे हैं और एडवेंचर गतिविधियों का आनंद उठा रहे हैं परियाटक व्यास नदी में वाइट वाटर रिवर राप्टिंग के आनंद के साथ साथ कुलो जिला में राफ्टिंग पॉइंट पर स्थानिय महिलाए परियाटकों को कुलो वी पत्टू धाटू और गहने पहना कर खो मनरंजन करवा रही है विभिन राफ्टिंग पॉइंट्स पर प्रियाटकों की भीड लगी हुई है जिससे कुलो मनाली में एडवेंचर गतिविदियों से जुड़े कारोबारियों को भी खूब लाप मिल रहा है देश के अधिकतर राजू में गर्मी प्रचंड रूप में हैं ऐसे मैं कुलो मनाली में व्यास नदी की जल्धराओं में प्रियाटक व्यास के स्वच्छ ठंडे पानी में अठखेलियां कर रहे हैं कुलो मनाली घूमने आए प्रियाटकों ने कहा कि मैदानी इलाकों में गर्मी होने से वे कुलो मनाली में ठंडे मौसम का आनंद ले रहे हैं उन्हें कहा कि वे यहाँ पर राफ्टिंग गतिविधियों का भी खूब आनंद ले रहे हैं उन्होंने कहा कि रोहतांग जन्नत से कम नहीं है इसलिए बार-बार रोहतांग जाने का मन करता है हम आया है देली से और काफी अच्छा लग रहा है यहां पर आके क्योंकि देली में इतनी गर्मी है कि क्या बताएं यहां पर इतना अच्छा वेदर है बहुत अच्छा है तुम लब काफी अच्छा लग रहा है हां पर आके अभी हमने राफ्टिंग की है काफी अच्छा लग कि इन्सान कहां जा है मनाली कि नवेदर दॉट बहुत प्लेजिंट है भूट एक्साइटिंग भी है काफी अच्छा लग रहा है बहुत मजाराया है पहली बार आए हैं sen जोई करें हैं जेक फ技 बोट अच्छा लग रहा हैं लेका हमने पहनी बार पहनी है लेका लिए सभी रहा है है रोतांग में पिछले तीन दिन से स्नोफॉल हो रहा है तो अच्छा है कि आप यहां पर कम टाइम स्पेंट करें और मनाली में ज्यादा करें एक्छली इन्हों ने इसी वज़े से टूरिस्टी वज़े से थोड़ी राइस पीक काफी बढ़ा रखी है लेकिन अच्छा है प टूरिस्ट आते हैं यहां के लोगों का खर्चा चलता है उसी से ही इतने जादा पैसे ना बढ़ाएं कि टूरिस्ट आना बंद कर दें यहां के लोगों को परिशानी हो जाए बहुत ज्यादा नोने रेट हर चीज में बढ़ा रखें सिटी चैनल के लिए कुलों से दिलीप ठाकुर की रिपोर्ट